हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Lokwani पाठशाला में और Current Affairs की दूसरी क्लास में। तो भाई आज की क्लास के अंदर हम 4 मई से लेकर और 5 मई 2023 तक की Exam वाली टॉप 10 Current Affairs के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले Current Affairs की एक क्लास मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा चुका हूं। उस क्लास के अंदर मैंने आपको 1 मई से लेकर और 3 मई तक की Current Affairs के बारे में बताया है। तो अगर अभी तक आपने क्लास को नहीं देखा है तो लिंक मैंने आज की क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां जाकर आप अच्छे से पहली क्लास को देख सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। क्लास को आप लास्ट तक देखें। क्लास अगर आपको अच्छी लगती है तो क्लास को आगे share ज़रूर करें और चैनल को भी Subscribe करना ना भूलें। तो चलिए पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। लिखा हुआ है शंघाई सहयोग संगठन, इसको आप एससीओ भी बोलते हैं। शंघाई सहयोग संगठन 2023 के सदस्य देशों की वर्तमान बैठक 4 से 5 मई तक कहाँ आयोजित हुई है? तो भाई ऑप्शन देखने के बाद इतना पता आपको लग गया होगा कि इस बैठक का आयोजन भारत में ही किया जा रहा है। तो बिल्कुल सही बात है, भारत के अंदर ही इस बैठक का आयोजन किया जा रहा है और भारत ही इस बैठक की अध्यक्षता भी कर रहा है। तो थोड़ा सा मैं आपको शंघाई सहयोग संगठन के बारे में बता देता हूँ। भाई इसके अंदर जो कुल देश आते हैं उनकी संख्या 8 है और हर साल इस बैठक का आयोजन भी किया जाता है। तो जैसा कि जब भी कोई बैठक रखी जाती है तो उसका कोई ना कोई सब्जेक्ट होता है। तो इस बार भारत इस बैठक की अध्यक्षता कर रहा है। तो भारत ने इस बैठक का जो सब्जेक्ट रखा है उसका नाम है सिक्योर एससीओ। तो भाई सिक्योर का मतलब होता है सुरक्षित और एससीओ इस संगठन का नाम है। तो संगठन को किस तरह से सुरक्षित रखा जाए, इस तरह के मुद्दों के बारे में इस बैठक में बात होगी। तो चलिए राज्य की बात कर लेते हैं। तो भाई राज्य का नाम है गोवा, जहां पर इस बैठक का आयोजन किया जा रहा है। चलिए आगे चलते हैं। दूसरा सवाल है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, इसको आप सीबीडीटी भी कहते हैं। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया है? तो भाई इनका नाम है संगीता सिंह, जिनको हाल ही में इस बोर्ड का चेयरमैन बनाया गया है। इससे पहले जेबी महापात्र इस बोर्ड के चेयरमैन थे, जो अभी हाल ही में 31 अप्रैल 2023 को रिटायर हुए हैं। आगे चलते हैं। लिखा हुआ है हाल ही में भारत ने अपना पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत बनाया है, इसका नाम क्या है? तो भाई इस विमान वाहक पोत का नाम है आईएनएस विक्रांत। थोड़ा सा इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। इस विमान की जो क्षमता है वो चालीस हज़ार टन है और इसे अगस्त माह में भारतीय नौसेना को सौंपा जाएगा। आगे चलते हैं।
पिछहत्तरवीं संतोष ट्रॉफी 2022 का खिताब किसने जीता? तो भाई इस राज्य का नाम है केरल, जिसने पश्चिम बंगाल को पाँच चार से हराकर इस खिताब को जीता है। इतना आप लोगों को पता होगा कि संतोष ट्रॉफी का जो संबंध होता है वो फुटबॉल के खेल से होता है। आगे चलते हैं। विश्व बैंक के अगले अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भाई इनका नाम है अजय बंगा, जो एक भारतीय मूल के खिलाड़ी हैं, जिनको विश्व बैंक का अगला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। विश्व बैंक का जो मुख्यालय है वो वॉशिंगटन में पड़ता है, तो इस बात का भी आप ध्यान रखें। आगे चलते हैं। हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? तो भाई इस बार भारत का एक सौ इकसठवां स्थान है, जबकि पिछले वर्ष 2022 में भारत का 150वां स्थान था। तो भारत 11 स्थान नीचे चला गया है इस इंडेक्स के अंदर, और जो देश पहले नंबर पर आया है उसका नाम है नॉर्वे, उसको भी आप याद रखें। चलिए आगे चलते हैं। लिखा हुआ है सभी टैक्स देने वाले ऐसे कारोबारी जो समय से कर न चुकाने के कारण प्रताड़ित किए जा रहे हैं तथा अदालतों के चक्कर काट रहे हैं, ऐसे कारोबारियों को राहत देने के लिए भारत की वित्त मंत्री द्वारा किस योजना की शुरुआत की गई है? तो भाई इस योजना का नाम है विवाद से विश्वास। तो इस योजना के अंतर्गत जितने भी टैक्स देने वाले लोग हैं उन सभी लोगों को छूट दी गई है और वो आने वाले 30 जून तक अपने टैक्स को जमा करा सकते हैं। आगे चलते हैं। हाल ही में बांग्लादेश के 22वें राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? तो भाई इनका नाम है मोहम्मद शहाबुद्दीन, जो बांग्लादेश के 22वें राष्ट्रपति बने हैं। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। लिखा हुआ है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2023 के अवसर पर भारत के किस राज्य में 50 दिनों की उल्टी गिनती के आधार पर एक भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है? तो भाई इस राज्य का नाम है राजस्थान। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, प्रत्येक वर्ष विश्व योग दिवस यानी अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है, लेकिन राजस्थान के अंदर 50 दिन पहले से ही इसके कार्यक्रम की शुरुआत कर दी गई है। आगे चलते हैं। हाल ही में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की शुरुआत किस राज्य में हुई है? तो भाई इस राज्य का नाम है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य के माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने और वर्तमान में केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर जी ने इस खेल का शुभारंभ किया है। तो भाई अभी आपकी ये क्लास ख़त्म नहीं हुई है। अभी इस क्लास के अंदर मैं आप लोगों के लिए पहली क्लास के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, तो चलिए उनका भी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। चलिए फास्ट ट्रैक रिवीजन की तरफ चलते हैं और इस रिवीजन के अंदर मैंने पिछली क्लास के तीन क्वेश्चन को रखा है, तो चलिए देखते हैं कितना याद है आपको पिछली क्लास के बारे में। पहला सवाल है, सत्रहवां विश्व शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीतने वाले डिंग लीरेन किस देश के खिलाड़ी हैं? तो भाई मैंने आपको बताया था कि ये चीन देश के खिलाड़ी हैं जिन्होंने इस साल विश्व शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीता है।
अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। लिखा हुआ है, फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री किसे चुना गया है? तो भाई इनका नाम है आलिया भट्ट। आई होप कि आप भी मेरे साथ साथ सही जवाब दे रहे होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। दुनिया के दसवें सबसे ऊंचे पहाड़ माउंट अन्नपूर्णा की ऊंचाई कितने मीटर है? तो भाई इसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर देंगे ताकि मुझे पता लगे कि आप कितना Current Affairs को पढ़ रहे हैं। तो भाई आज की क्लास में इतना ही है। क्लास अगर आपको अच्छी लगी है तो क्लास को आप शेयर ज़रूर करें और चैनल को भी Subscribe करें। अगली क्लास के अंदर नई Current Affairs के साथ वापस आप लोगों से मुलाकात होगी। Thank you.